ने चंबा में जो है काफ़ी बड़ी बड़ी घोषणाएँ की हैं, जिस तरह से महिलाओं को जो है पचास फ़ीसदी जो बसों में ट्रैवलिंग फ्री कर दी और गाँव के क्षेत्रों में पानी बिल्कुल फ्री कर दिया है। किस तरह से देखती है कांग्रेस इस फैसले को?
देखिए, सबसे पहले आज हिमाचल डे है। मैं सभी को, आप लोगों को और प्रदेशवासियों को इसकी शुभकामनाएँ देता हूँ। आज मुख्यमंत्री जी ने जो घोषणाएँ की, मैं समझता हूँ उनकी एक बहुत बड़ी मजबूरी थी। चुनाव वर्ष में ऐसी संभावनाएँ थी। उसका सबसे बड़ा कारण था कि ये सरकार पूरी तरह से दबाव में है। जो परिणाम बाई इलेक्शंस के आए, जिस प्रकार सरकार का खाता नहीं खुला, उसमें साफ दिख रहा था कि सरकार के खिलाफ प्रदेश की जनता में हर वर्ग में रोष था और वो ये सरकार इस चीज़ को भांप चुकी है कि हमारे आगे चलने वाली नहीं है, इसलिए इलेक्शन ईयर्स में इस तरह की घोषणाओं की संभावनाएँ थी। अब इसके ऊपर सवाल है कि क्या जो घोषणाएँ मुख्यमंत्री जी ने की, क्या हिमाचल प्रदेश के लोग इसको किस तरह से लेते हैं? अगर आप इसको देखें, ये अपने आप में एक फर्स्ट एक्सपेरिमेंट है हिमाचल में इस मॉडल का, जो फ्री बिजली पानी, ये बेसिकली केजरीवाल मॉडल जो है वो हिमाचल में ये अप्लाई करने का काम आज जयराम जी ने जो किया है, इसमें दो चीज़ें हैं कि अब इसको लोग कैसे लेते हैं, इसका टेस्ट होना बाकी है। जहाँ तक मैं समझता हूँ, हिमाचल प्रदेश के जो लोग हैं बहुत आत्मसम्मान वाले और मेहनती लोग हैं। आज तक का जो मेरा अनुभव है कि लोगों में कभी ऐसी चाहत नहीं रही कि हमें मुफ्त में कुछ चीज़ें मिल जाए, जो मैं समझता हूँ हिमाचल के लोगों की बात मैं जहाँ तक कर सकता हूँ। तो इसको देखना पड़ेगा कि लोग इसको किस तरह से लेते हैं। सवाल उठता है कि आपने पानी की बात की कि गांव में पानी जो है उसके बिल नहीं आएंगे, तो ये बात पहले भी फ्री रहता था, कुछ पिछले कुछ सालों से इसमें चार्जेस लगे थे, लेकिन बहुत नॉमिनल है। मेरे ख्याल में एक महीने में एक नलके का पचास साठ रुपये का कोई बिल सारा ही आता था, तो एक हिसाब से कोई बहुत बड़ी राहत लोगों को ये नहीं मिली है। जब आप पैसा देते हैं उसके बावजूद आप पानी नहीं दे पा रहे, सुविधाएं नहीं दे पा रहे लोगों को, तो अब आप बताइए कि लोगों को सुविधाएं चाहिए, आप उसके लिए चार्ज ले रहे थे तब आप पानी नहीं दे पा रहे प्रदेश में, तो आपको ये बड़ा गंभीर विषय है कि आप उसको फ्री तो देंगे लेकिन सुविधा मिलेगी लोगों को कि नहीं मिलेगी। दूसरा सवाल है कि आपके इस मॉडल से एक चीज़ दिखती है कि आप घबराहट में हैं, आप कर्जे से सरकार को चला रहे हैं, हर महीने आप कर्जा लेके सत्तर हजार करोड़ रुपए का कर्जा इस सरकार पे हो चुका है। अल्टीमेटली वो कर्जा किस पे है? हिमाचल प्रदेश की जनता के ऊपर एक भार है। तो ये चीज़ें हैं इलेक्शन ईयर में इस तरह की सुविधाएं या इस तरह की घोषणाओं का क्या असर होगा ये आने वाला समय बताएगा। लेकिन मैं अपनी बात में बिल्कुल इस बात से सहमत हूँ कि सरकार का जाना तय है। उसका कारण है कि विकास की दृष्टि से प्रदेश रुका है और ये हर वर्ग से जो वादे इस सरकार ने किए थे चुनाव के दौरान, उनको पूरा करने में पूरी तरह से ये सरकार फेल रही है। तो ये भांपते हुए सरकार ने इस तरह की घोषणा करके अपनी सत्ता में वापसी के लिए ये कोशिश जो प्रयास कर रही है, ये मुझे लगता है इस सरकार के पूरे होने वाले नहीं है।
क्या लगता है जिस तरह से आज कर्मचारियों को काफ़ी उम्मीदें थी, महँगाई काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन इन चीज़ों पर मुख्यमंत्री कुछ नहीं बोले?
हाँ, ये बड़ी बात है कि जो इस वक्त प्रदेश में और देश में सबसे बड़ी समस्या महँगाई की है। आज अगर मुख्यमंत्री जी महँगाई को एड्रेस करते, कुछ प्रदेश की जनता को ये ज़रूर बताने का कोशिश करते कि हमारा क्या प्रयास रहेगा, क्या योजना है कि हम महँगाई से लोगों को राहत दिला सकें। खास तौर पे खाने पीने की चीज़ों में जिस प्रकार से पिछले एक महीने से लगातार महँगाई बढ़ रही है, अपने आप में ये एक बहुत बड़ी गंभीर समस्या हो गई है। इसको एड्रेस करना चाहिए था मुख्यमंत्री जी को, लोगों को आज राहत देनी चाहिए थी। खाने पीने की वस्तुएँ में सब्जी है, तेल है, आटा है, चावल है। आज आप देखिए कि ट्रांसपोर्ट बढ़ रहा है, हर चीज़ के खर्चे बढ़ रहे हैं। कोई भी काम करे, बच्चे स्कूल जा रहे हैं उनके खर्चे बढ़ रहे हैं, किताबों के खर्चे बढ़ रहे हैं, दवाइयों के खर्चे बढ़ रहे हैं। आज लोगों का जीवन चलना, अपना घर बार चलाना, जीवन चलाना मुश्किल हो रहा है। उसकी ओर ध्यान देने की आवश्यकता सरकार को है। अगर राहत देनी थी तो उसमें कुछ करने की ज़रूरत थी, लेकिन मुख्यमंत्री ने उसको आज टच नहीं किया। और लगातार जिस तरह से महँगाई और बेरोजगारी बढ़ रही है, अपने आप में ये बहुत बड़ी गंभीर समस्याएँ हिमाचल प्रदेश के लोगों के सामने भी है।
जिस तरह से आज हिमाचल प्रदेश में पहले इस तरह से फ्री की सेवाएँ नहीं दी जाती थी, ये रिवायत नहीं थी, लेकिन जिस तरह से हिमाचल में केजरीवाल आम आदमी पार्टी की जिस तरह से दस्तक हुई है, तो क्या लगता है कि ये सरकार जो है घबरा गई है और जिस तरह से आम आदमी पार्टी घोषणाएँ करती है कि ये फ्री देंगे वो दे देंगे, तो उसी तर्ज पर जो है सरकार, ये जयराम सरकार भी चल रही है।
देखिए, मैंने जैसे जिक्र किया कि सरकार ने साढ़े चार साल में कुछ किया नहीं, और जब आप कमज़ोर होते हैं तो आप घबराहट में होते हैं। सरकार पूरी तरह से दबाव में है, प्रेशर में है कि हमें लोगों का समर्थन मिलने वाला नहीं है, और उसका कारण है कि हर वर्ग से जो वादे किए थे वो पूरे नहीं हुए। विकास की दृष्टि से प्रदेश पिछड़ा है, कर्जे से प्रदेश चल रहा है। आपने जो जिक्र किया कि एम्प्लॉयज़ों से एक साल से नेगोशिएशन चल रही है, अभी तक भी उसमें जो पेंशन का मुद्दा वो पेंडिंग है, उस पर सरकार घोषणा कर नहीं पा रही है। कांग्रेस ने साफ तौर पर कहा है कि हम उसको जो है ओल्ड पेंशन स्कीम को लागू करेंगे, लेकिन मुख्यमंत्री उसमें बिल्कुल अपनी बात नहीं कह पा रहे हैं कि इनकी सरकार क्या करेगी। वो अपने आप में मुलाजिमों का, जो सरकारी मुलाजिम है, उनका एक बहुत बड़ा मुद्दा था। उसी प्रकार से आपने जो जिक्र किया कि महँगाई और बेरोजगारी की समस्या थी, या प्रदेश में विकास जो पिछड़ा है, या आम आदमी मॉडल जो आप हिमाचल में बात करते हैं वो हिमाचल प्रदेश में चलने वाला नहीं है। पहली बात, आम आदमी पार्टी का संगठन नहीं है, नेतृत्व नहीं है, लीडरशिप नहीं है। अगर आप सोचते हैं कि दिल्ली से और पंजाब से मुख्यमंत्रियों को ला के आप संगठन खड़ा करोगे, वो मुझे लगता है प्रदेश की जनता में चलने वाला नहीं है। पहले भी पास्ट में थर्ड फ्रंट की और तीसरा दल बनाने की जब भी कोशिश हुई वो सिरे नहीं चढ़ी। पहले जनता दल के टाइम में, फिर उसके बाद पंडित सुखराम जी ने प्रयास किया, महेश्वर सिंह जी ने प्रयास किया, तो ये प्रयास कभी सफल नहीं हुए। मैं समझता हूँ आम आदमी पार्टी का जो मॉडल है, जैसा आपने जिक्र किया कि प्रदेश की जनता बहुत आत्मसम्मान वाले और मेहनती लोग हैं। कभी आज तक ऐसा देखा नहीं गया कि हिमाचल के प्रदेश के जो लोग हैं वो कुछ मुफ्त में चाहते हैं। हाँ, ये ज़रूर चाहते हैं लोग कि गवर्नेंस होनी चाहिए, सरकार की पकड़ होनी चाहिए, लोगों को अच्छी सुविधाएं और अच्छे ढंग से मिलनी चाहिए, वो बहुत ज़रूरी है। लेकिन अब देखते हैं, अब इन्होंने शुरुआत की है, मुझे लगता है कि मुख्यमंत्री जी को ये तय है कि उन्होंने तो दिसंबर में जाना ही है, ये सारा बोझ अगली सरकार पे पड़ेगा, वो इसको कैसे आगे निभाती है ये देखने वाली बात होगी।